paneer Maggi के लिए हमने थोड़ा से टमाटर लिए, थोड़ा सा प्याज ले रहे हैं और ये हमारा मटेरियल तैयार हो गया है। ये थोड़े से मटर और paneer के पीसेस हैं। अब हम गैस में तेल को गर्म कर रहे हैं और हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च, जीरा और ये भून चुका है। अब इसमें प्याज को डालेंगे। ये प्याज डल चुका है और प्याज के ब्राउन होने का इंतज़ार करेंगे। और देखिए अब टमाटर को ऐड करेंगे इसमें। ये टमाटर ऐड हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक, हल्दी और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। और ये मसाले हैं, आप कोई भी मसाला यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर। ये फ्रोज़न मटर है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये paneer के पीसेस को हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे, 5 से 10 मिनट तक, ताकि मटर और paneer अच्छे से पक जाएं। अब हमारे मटर और paneer पक के तैयार हो चुके हैं। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इनके पकने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। और ये देखिए हम इसमें पानी को ऐड कर रहे हैं। और अब हम इसमें Maggie को डालेंगे। हम 3 Maggie बना रहे हैं तो हमने उसी हिसाब से पानी को ऐड किया। और ये देखिए Maggie अच्छे से डिप हो रही है। अब इसे हम पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। ये देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है, अभी बहुत अच्छी खाने में भी लगेगी आपको। अब हम इसमें मैगी मसाला ऐड करेंगे। किसी को अगर स्पाइसी पसंद है तो वो और भी मसाले ऐड कर सकता है। हमने 3 Maggie का ये मटेरियल बनाया है तो हम इसमें 3 मैगी मसाला ऐड कर रहे हैं। और ये देखिए, ये देखने में बहुत ही प्यारी लग रही है, खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट होगी।
अब इसे आप पकने दीजिए 5 से 10 मिनट तक, ताकि आपकी Maggie जो है वो अच्छे बन के तैयार हो जाए। और ये अब हमारी Maggie बन के तैयार हो चुकी है। और अब हम